C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा आठ की उर्दू की पाठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम जी आया साब लिखक साधात हसन मंटो बावर्ची खानी की धुंबली फिजा में दूर कौने में पानी के नल के पास एक छूटी उम्र का लड़का बैठा बरतन साफ करने में मश्गूल था ये इंस्पेक्टर साहब का नौकर था बरतन साफ करते वक्त ये लड़का कुछ गुन-गुना रहा था लड़के की आँखें नींद से बंध हुई जा रही थी सर सख्त भारी हो रहा था मगर काम किये बगएर आराम ये क्यों कर मुंकिन था दफ़तन लड़के ने नींद के नाकाबले मगलूब हमले को महसूस करते हुए अपने जिस्म को एक जुमबिष्टी और जी आया सहाब जी आया सहाब गुन-गुनाता हुआ फिर काम में मश्कूल हो गया जी आया सहाब जी आया सहाब काथिम जी आया सहाब जी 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 सहाब अरे तेरे बरतन साफ नहीं हुए अभी तक बस सहाब अभी साफ हो जाते हैं कितनी देर लगा दी सहाब बरतन राक से साफ करने के बाद पानी से दो कर करीने से रखना भी तो था और ये काम जल्दी ना हो सकता था सहाब आप तुम जाओ जी आया साथ जी आया साथ जी आया साथ आसेम ओ कासेम जी आया साथ लड़का जो उन्ही अलफास की गर्दानी कर रहा था भाग कर अपने आखा के पास गया जी जी साथ इस्पेक्टर साथ ने कंबल से मू निकाला और लड़के पर खफा होते हुए कहा बेवकूफ के बच्चे आज फिर यहां सुराही और गिलास रखना भूल गया है साथ, अभी लाया साथ आप तुम जाओ जी साथ, जी साथ कमरे में सुराही और गिलास रखने के बाद वो भी बरतन साफ करने के लिए बैठा ही था कि फिर उस कमरे से आवाज आई अरे कासिम, हो कासिम जी आया साथ कासिम भागता हुआ अपने आपका के पास गया बंबई का पानी किस कदर खराब है जाओ, पारसी के होटल से सोडा लेकर आओ बहुत अच्छा साथ बस बागते हो जाओ, सक्त प्यास लग रही है अभी लाया साथ, अभी लाया कासिम भागा हुआ गया और पारसी के होटल से जो घर से करीबन निस्फ मील के फासले पर वाके था सोड़ी की बोतल ले आया और अपने आखा को गिलास में डाल कर दे दी साथ लाओ अब तुम जाओ मगर इस वक्त तक यहां क्या कर रहा हो बरतन साफ नहीं हुए क्या अभी साफ होते हैं साथ और हाँ बरतन साफ करने के बाद मेरे सियाह बूट को पॉलिश कर देना बहुत अच्छा साथ मगर देखना इत्यात रहे चम्बडे पर कोई खराश ना आए वर्ना जी साथ जी साथ कासिम को वर्ना के बाद का जुमला बहुभी मालुम था वो बावर्ची खाने में वापस चला गया और बरतन साफ करने शुरू कर दिये अब नीन्द उसकी आँखों में सिम्टी चली आ रही थी पलकें आपस में मिली जा रही थी सर में सीसा उतर रहा था ये खयाल करते हुए कि साहब के बूट भी अभी पॉलिश करने है कासिम ने अपने सर को जोर से जुमिश दी और वही राग अलापना शुरू कर दिया मगर नीन्द का तुफान हजार बंद बांधने पर भी ना रुका अब उसे महसूस होने लगा कि नीन्द जरूर गल्बा पाकर रहेगी लेकिन अभी बरतनों को धोकर उन्हें अपनी अपनी जगा पर रखना बाकी था जी आया साब जी जी बूट अभी साफ हो जाता है साब उस वक्त एक अजीब खयाल उसके दिमाग में आया बहर में जाए बरतन और चूले में जाए बूट क्यों ना थोड़ी देर इसी जगा पर सो जाऊ उसके कान बूट बूट की आवाजों से गुझ उठे अरे मेरे बूट अरे पॉलिश हो गई क्या मेरे बूटों पर पॉलिश हो गई बहुत च्छा साब अभी पॉलिश करता हूँ साब अभी पॉलिश करता हूँ बढ़ बढ़ाता हुआ कासिम बूटा जैसे उसके आखा ने अभी बूट रोगन करने के लिए हुक्म दिया हो अभी कासिम बूट का एक पैर भी अच्छी तरह पॉलिश करने ना पाया था कि नींद के गलबे ने उसे वहीं पर सुला दिया सुभी जब इंस्पेक्टर सहाब ने अपने नौकर को बाहर बरामदे में बूटों के पास सोया हुआ देखा ये जानवर की तरह यहां बेहोश पड़ा है और मुझे ख्याल था कि इसने बूट साफ कर दी होंगे तो उसे ठोकर मार कर जगाते हुए कहा अरे कासम उठ उठ जाए अभी आया साफ अभी आया मैं सो गया था साफ अभी बूट पलिश हो जाते है अभी बूट पलिश जाते है ये कहते हुए उसने जल्दी जल्दी बूट को ब्रश से रगणना शुरू कर दिया औरे कासिम जी जी आया साब अभी आता हूं साब कासिम भागा हुआ नीचे आया और अपने आपा के पास खड़ा हो गया जी जी साब देखो आज हमारे यहां महमान आएंगे इसलिए बावर्ची खाने के सारे बरतन अच्छी तरह साफ कर रखना जी ठीक है फर्ष भी धुला हुआ होना चाहिए बहुत अच्छा साब इसके अलावा तुम्हें मुलाखाती कमरे की तस्वीरों मेजों और कुर्सियों को भी साफ करना होगा समझे बहुत पेटर साब मगर ख्याल रहे मेरी मेज पर एक तेजधार चाकू पड़ा हुआ है उसे मत छड़ना वर्नो जी जी मैं ख्याल रखूंगा मैं अब दफ्तर जा रहा हूँ ठीक है अगर ये काम दो घंटे के अंदर हो जाना चाहिए समझे जी दो घंटे में हो जाएगा मैं कर लूँगा साथ मैं कर लूँगा इंस्पेक्टर सहाब दफ्तर चले गए कासिम बावर्ची खाना साफ करने में मश्गूल हो गया देर घंटे की अंथक मेहनत के बाद उसने बावर्ची खाने के तमाम कामों को खत्म कर दिया और हाथ पाउं साफ करने के बाद जाडन लेकर मुलागाती कमरे में चला गया अभी तमाम कमरा साफ करना था और वक्त बहुत कम रहकिया था चुनाँचे कासिम ने चल्दी-जल्दी करसियों पर जाडन मारना शुरू कर दिया अभी वो कुर्सियों का काम खत्म करने के बाद में साफ करने जा रहा था कि उसे यका यक ख्याल आया आज महमान आ रहे हैं खुदा मालू जाने कितने बरतन साफ करने पढ़ेंगे ये नीन कमबक्त कितना सता रही है मुझे तो कुछ ना हो सकेगा क्या करू अरे चाकू तेजदार चाकू कासिम यही तुम्हारी मसीबत को खत्म कर सकता है कासिम ने तेजदार चाकू उठा अपनी उंगली पथेर लिया कासिम यही तुम्हारी मसी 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 तु वो शाम के वक्त बरतन साफ करने की जहमत से बहुत दूर था और मींद प्यारी-प्यारी हब उसे बाआसानी नसीब हो सकती थी। उंगली से खून की सुर्खधार बह रही थी। थोड़ी देर के बाद वो भागा हुआ अपने आका की बीवी के पास गया जो जनान खाने में बैठी सिलाई कर रही थी। साफ कर रहा था उसने काट खाया। कूता फांता हुआ अपने बिस्तर में जा लेटा। तीन जार रोस तक बरतन साफ करने की जहमत से बचा रहा। मगर उसके बाद उंगली का जखम भराया। अब फिर वही मुसीबत नमुदार हो गई। कासिम साफ की जुराबे और कमीजें धो डालो। बहुत अच्छे बीबी जी। कासिम ओ कासिम। जी बीबी जी। कमबखत मारे, तोते का पिंजरा किस कदर गलीज हो रहा है। इसे साफ क्यों नहीं करते है। अभी हो जाते है बीबी जी। हाँ, जा, करो। कासिम, अभी खाक रूप आता है। तुम पानी डालते जाना, वो सीड़ियों को धो डालेगा। बहुत अच्छा साफ। कासिम, जरा भाग केक आने का दही तो ले आना। अभी चला वीबी जी। एक रोज इंस्पेक्टर साफ की मेज साफ करते वक्त, उसके हाथ खुद बाखुद चाको की तरफ बढ़े। और एक लम्हे के बाद उसकी उंगली से खुन पह रहा था। इंस्पेक्टर साफ और उनकी बीवी पासिम की ये हरकत देखकर बहुत खफा हुए। चुनांचे सजा की सूरत में उसे शाम को खाना ना दिया गया। मगर वो अपनी इजात करदा तरकीब की खुशी में मगद था। एक वक्त रोटी ना मिली उंगली पर मामुली सा जखम आ गया। मगर बरतनों कामबार साफ करने से निजात मिल गई। ये सौदा कुछ बुरा ना था। चंद दिनों के बाद उसकी उंगली का जखम ठीक हो गया। अब फिर काम की वो भरमार शुरू थी। पंधरा बीस रोज गधों सी मशक्कत में गुजर गये। इस अर्से में कासिम ने बार बार इरादा किया कि चाकू से फिर अपनी उंगली जखमी करे। मगर अब मेज पर से वो चाकू उठा लिया गया और बावर्ची खाने वाली छुरी कुंद थी। एक बार उसके आका ने उसे अल्मारी साफ करने को कहा जिसमें अधवियात की शीशियां और मुक्तलिफ चीजे पड़ी हुई थी। अल्मारी साफ करते वक्त उसे दाड़ी मूडने का एक ब्लेट नजर आया। ब्लेट को पकड़ते ही उसने अपनी उंगली पर फेर लिया। धार थी बहुत तेज और बारी उंगली में दूर तक चली गया। जससे बहुत बड़ा जखम बन गया। कासिम ने बहुत कोशिश की के खून निकलना बंद हो जाए। मगर जखम का मूँ बड़ा था वो ना थमा। सेरों खून पानी की तरह बह गया। ये देखकर कासिम का रंग कागस की मानिद सफेद हो गया। भागा हुआ अपने आका की बीवी के पास गया। बेवी जी, बेवी जी, बेवी जी। मेरे उंगली में साब का उस तरह लग गया। कासिम, अब तुम हमारे घर में नहीं रह सकते। वो क्यों बेवी जी। ये साहब से दर्याफत करना है। चार बजे के करीब इंस्पेक्टर साहब दफ्तर से घर आये। और अपनी बीवी से कासिम की नई हरकत सुनकर उसे फौरण अपने पास बुलाया। देखो, इस कामचोर की हरकते हैं। क्यों मियां, ये उंगली को हर रोज जखमी करने के क्या मानी है। हाँ, क्या मानें बता। तुम नउकर ये समझते हो, कि हम लोग अंधे हैं और हमें बार-बार धोखा दिया जा सकता है। अपना बोरिया बिस्तरा दबा कर नाक की सीध में यहां से भाग जाओ। सुन लिया ना। नई, हमें तुम जैसे नउकर की कोई ज़रूरत नहीं है। कासिम रोता हुआ कमरे से बाहर चला गया। और अपना बिस्तरा लेकर वो सीधियों से नीचे उतर गया। खैराती अस्पताल में एक नौखेस लड़का दर्द की शिद्द से लोहे के पलंग पर करवटे बता लहा है। पासी दो डॉक्टर बैठे हैं। इन में से एक डॉक्टर अपने साथी से मुखादिब हुआ। डॉक्टर आप ये रिपोर्ट देखेंगे। है जी सख्म खतर राख सुबत एक त्यार कर चुका है। हाथ काटला पढ़ेगा। जी मैं अभी फार्म भर देता हूँ। नाम मुहम्मद कासिम। वल्द अब्दुर्रह्मान मरहूं। उम्र दस साल। जी आया साब। लेकत सादात हसन मंटो। अभी आप सुन रहे थे ये कारे करम। विशे सैयोजन, डॉक्टर्च मनारा, कलाकार, पर्वेज गोहर, सुचित्र गुप्ता, नीरच्शर्मा, कीम्ति आनंद और रक्षित्थ प्लियाल, बाल कलाकार, रितिका तावर, धुनेंकन, बटिलेंग लिंडो और शानु मुक्सीम, निर्मान सैयोग, तनु गुप्ता निर्मान, निर्देशन, वध्वनि संपादन, वंदिन अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत